chattisgarh में जाति प्रमाण पत्र के सरलीकरण एवं समस्या के स्थायी समाधान को लेकर एसटी एससी समाज व भाजपा पार्षद के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में कलेक्ट्रेट पहुंचकर प्रदर्शन किया गया। chattisgarh में नागरिकों को जाति प्रमाण पत्र बनवाने में हो रही समस्या को देखते हुए सरलीकरण की मांग को लेकर लगातार कई बार आंदोलन और धरना प्रदर्शन करा जा रहा है। लोगों ने बुधवार को इसी कड़ी में सैकड़ों की संख्या में एसटी एससी समाज के बैनर तले पैदल रैली निकाली और जिला कलेक्ट्रेट का घेराव भी किया। इस दौरान भाजपा पार्षद अजीत वैद ने आरोप लगाते हुए कहा कि राज्य सरकार जाति प्रमाण पत्र बनाने को लेकर आम जनता को गुमराह कर उनके भरोसे के साथ खेल रही है। इस दौरान वहाँ सैकड़ों की संख्या में मौजूद एसटी एससी समाज के लोग durg के पटेल चौक पर अपना आक्रोश दिखाते नजर आए और साथ ही सड़क पर बैठकर जमकर प्रदर्शन किया। गौरतलब है कि लंबे समय से जाति प्रमाण पत्र बनवाने को लेकर दर दर भटक रहे शहर की आम जनता chattisgarh में जाति प्रमाण पत्र के सरलीकरण एवं समस्या के स्थायी समाधान के उद्देश्य से ज्ञापन में अंकित बिंदुओं पर कार्रवाई किए जाने को लेकर एसडीएम को ज्ञापन भी सौंपा है।
पूरे durg शहर और पूरे chattisgarh को इस चीज़ की जानकारी है। एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग को जाति प्रमाण पत्र से हमेशा वंचित किया गया है। ये दोगली सरकार, भूपेश सरकार का ये कारनामा है। उन्होंने हमको चुनाव के समय एकदम साफ सुथरे अपने घोषणा पत्र में बोला था कि सभी एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग का जाति प्रमाण पत्र बना के देंगे बिना रिकॉर्ड मांगे। 1950 का रिकॉर्ड पहले मांगा जाता था, वो रिकॉर्ड भी नहीं मांगेंगे और आपका जाति प्रमाण पत्र दे करके, ऐसे झूठे आश्वासन दे करके हमसे पूरे पूरे हमारे समाज से पूरा अपना मत मांग लिया, वोट ले लिया, सत्ता में बैठ गए हैं। और सत्ता में बैठ करके वो गुंडरी मार के बैठ गए हैं और मेरे लोगों को, मेरे समाज को, एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग को जाति प्रमाण पत्र से वंचित कर रहे हैं। जैसा कि सामान्य सभा नगर निगम में मैं नगरीय निकाय निगम का पार्षद हूँ मैं, हमको हमारे पूरे सदन से पारित किया हुआ आवेदन पहले पहले चरण में एक सौ इकसठ आवेदन हमने हमने दिया हुआ था, सेकंड में तीन सौ बयानवे आवेदन दिया था। वो आवेदन सारे के सारे कलेक्टर परिसर में या एसडीएम परिसर के ऑफिस में डस्टबिन में एकत्र हो गए हैं, किस कूड़े खदान में पता नहीं। उन्होंने हमें सतत जाल जालसाजी के घेरे में घेरा हुआ है, वो हमको आश्वासन देते हैं और मेरे पूरे नगरीय निकाय के इतने बड़े पारित किए हुए आदेश को उल्लंघन किया है, पूरे नगर निगम के सामान्य सभा के सदन का अपमान किया है। ये घोर अपमान बिल्कुल नहीं सहेंगे। मैं एक जनप्रतिनिधि होने के कारण पूरे सामान्य सभा के तरफ से ये बोल रहा हूँ कि अगर हमारे सदन का अपमान किया जाएगा तो हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये आह्वान आगे बहुत भारी रूप ले लेगा, इसका कोई सीमा नहीं है। अगर हमने प्रशासन को आज जो लेटर दिया हुआ ये जहन पे नहीं गया और इसको मान्य नहीं किया गया तो हम लोग इसका घोर विरोध करेंगे, पुरजोर जितना होगा उतना विरोध करेंगे और अपना जाति प्रमाण पत्र लेकर रहेंगे।
मैं सभी देशवासियों को क्रांतिकारी जय भीम कहना चाहूँगा। साथियों, आज हमने समता सुरक्षा सेना के बैनर तले संपूर्ण अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को इकट्ठा करके हमने दो मुद्दों को लेकर मांग की है। पहली पहली मांग हमारी ये है कि प्रधानमंत्री के जो सलाहकार है विवेक देबोराय, इन्होंने संविधान विरोधी बात कही है। इन्होंने कहा है कि भारत देश का जो संविधान है यह नाम मात्र का रह गया है, इसे जल्दी ही बदल देना चाहिए। यह इनकी बहुत ही घटिया और छोटी मानसिकता है। हम इस आंदोलन के माध्यम से प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी से अनुरोध करते हैं कि ऐसे लोगों को तत्काल बर्खास्त करें और इन पर देशद्रोही का मुकदमा चलाए, ताकि आने वाले समय में कोई भारतीय संविधान के खिलाफ इस प्रकार की बात न कर सके। दूसरा मुद्दा हमारा यह है जाति प्रमाण पत्र को लेकर। साथियों, विगत कुछ समय पहले chattisgarh के मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी ने अनुसूचित जाति जनजाति का जाति प्रमाण पत्र बने, इस पर उन्होंने सरलीकरण लाया था। मगर और ये जो आदेश है उन्होंने निगम को दिया, निगम के द्वारा जांच पड़ताल की गई, लगभग 500 से अधिक लोगों ने फॉर्म भरे, सारे लोगों ने जांच पड़ताल की और उन्होंने पाया है कि वो जिस जाति में जन्म लिए है वो उसी जाति में है। उसके बाद में यह सारा का सारा एसडीएम महोदय के पास में जब गया तो एसडीएम महोदय ने उसको रोक दिया। वो वापस हमें सरलकरण की बात नहीं करते और 1950 का रिकॉर्ड मांगते हैं, जबकि संविधान के हिसाब से आप जिस राज्य, जिस वर्ष राज्य का गठन हुआ है उसके पूर्व जो यहाँ निवास करते हैं वह इस देश का, इस राज्य का नागरिक होगा और वो जिस जाति में बिलोंग करता है उस जाति का उसको जाति प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। इसका हमारे पास में पुख्ता सबूत है। इसके chattisgarh जिस वर्ष अलग हुआ है उसी वर्ष बिहार भी, बिहार से झारखंड अलग हुआ है और उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग हुआ है। वहाँ पर सन 2000 के पहले जो निवास करते थे उनको निवास का प्रमाण पत्र और जाति का प्रमाण पत्र दिया जा रहा है। जब भारत देश के वो राज्य है उनमें यह कानून लागू है, वो लोग जाति प्रमाण पत्र दे सकते हैं, तो chattisgarh की सरकार को देने में क्या दिक्कत है? हम इस आंदोलन के माध्यम से सरकार से मांग करते हैं कि जल्द से जल्दी हमारी मांग को पूरी करे और एससी एसटी की जाति प्रमाण पत्र बना के दे, अन्यथा जब तक आप जाति प्रमाण पत्र बना के नहीं देंगे यह अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति समाज रोड पर उतरते रहेगा और इसी प्रकार का विरोध करते रहेगा।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.